Hello friends, M K sir inspiration के इस बेहतर वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम twelfth biology के प्रैक्टिकल में पूछे जाने वाले क्वेश्चन को मेंशन करने वाले हैं। और आपको बता दें दोस्तों, आज जो टॉपिक है वो है डीएनए की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए। अगर आप इसे डिटेल्स में समझना चाहते हैं then description में वीडियो आपको मिल जाएगी, बट I think उसकी कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतना डीपली एग्जामिनर आपसे पूछेंगे नहीं, ठीक। और इसके अलावा अभी शाम को एक हम और चित्र बताएंगे शुक्राणु की संरचना, क्योंकि ये दो चित्र ऐसे हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन भी बनते हैं। इसलिए दो विकल्प हैं आपके पास, आप चाहे शुक्राणु की संरचना बना लीजिए या फिर डीएनए की संरचना। तो चलिए इसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनको हम डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि डीएनए क्या है, डीएनए क्या है, पहला क्वेश्चन। तो डीएनए दोस्तों एक आनुवांशिक पदार्थ होता है। क्या है डीएनए? एक आनुवांशिक पदार्थ है। डीएनए एक आनुवांशिक पदार्थ है, ठीक है ना। डीएनए एक आनुवांशिक पदार्थ होता है जो क्या करता है, पीढ़ी दर पीढ़ी वंशागत होता रहता है, यानी एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में ये चलता रहता है, ठीक। तो डीएनए एक अनुवांशिक पदार्थ है, ठीक है ना, जो पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होता है, इतना आपको बताना है। दूसरा क्वेश्चन, डीएनए का फुल फॉर्म क्या है? भाई साहब आप सभी जानते हैं डीएनए क्या है, डीऑक्सीराइबोज शर्करा, डी ऑक्सी राइबोज लिखिए या राइबो शर्करा, वैसे अंग्रेजी में लिख के हिंदी में लिख रहे हैं कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे आप इसको ऐसे लिख देंगे, वहाँ अंग्रेजी में लिखने को तो कहेगा नहीं आपको कि अंग्रेजी में लिख कर बताइए। तो डीएनए का जो फुल फॉर्म डीऑक्सीराइबोज शर्करा, ठीक ना। अब देखिए सबसे पहले अगला क्वेश्चन है कि सबसे पहले डीएनए की खोज किसने किया था? तो दोस्तों आपको बता दें, हमने वीडियो जब बनाया था डीएनए की संरचना उसमें बताया था कि सर्वप्रथम फ्रेडरिक मीसर नामक वैज्ञानिक या फ्रेडरिक मीसर नामक नामक वैज्ञानिक ने इसे देखा था और इसकी संरचना को बताया था। तो सबसे पहले डीएनए की खोज किसने किया था? तो किया था फ्रेडरिक फ्रेडरिक मीसर नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले डीएनए की खोज किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए की द्विकुंडली संरचना की खोज किसने किया था? और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो डीएनए की द्विकुंडली जो संरचना होती है दोस्तों, उसकी खोज किया था वाटसन और क्रिक नामक वैज्ञानिक ने। किसने किया था? वाटसन और क्रिक, दो वैज्ञानिक हैं अलग अलग, ठीक, वाटसन और क्रिक। और ध्यान देना दोस्तों, और इन्होंने सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में खोज किया था और इसके लिए इन्हें उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में नोबल पुरस्कार भी दिया गया था। ठीक, इस खोज के लिए उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में इन्हें इन्हें नोबल पुरस्कार से भी नवाजा गया था। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए कहाँ पाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो डीएनए दोस्तों वैसे प्रमुख रूप से अगर हम बात करें डीएनए केंद्रक में पाया जाता है, लेकिन अगर पूछ लिया जाए एग्जाम में, अगर आपसे पूछ ले भाई साहब कि डीएनए केंद्रक के अलावा और कहाँ पर पाया जाता है, तो केंद्रक के अलावा ये माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है। ठीक, माइटोकॉन्ड्रिया में भी ये दोस्तों क्या होता है, पाया जाता है। ठीक, समझ में आई बात कि डीएनए कहाँ पाया जाता है, केंद्रक तथा माइटोकॉन्ड्रिया में। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए में कौन कौन से क्षारक पाए जाते हैं। तो डीएनए में दोस्तों अगर हम बात करें तो उनकी जो श्रेणी है दो श्रेणियों में विभाजित है। वैसे चार नाइट्रोजन क्षार होते हैं लेकिन दो अलग अलग श्रेणियों में। एक होता है प्यूरीन, एक प्यूरीन होता है दोस्तों, और दूसरा होता है पिरिमिडीन, पिरिमिडीन, ठीक ना। प्यूरीन में आता है एडेनिन और ग्वानिन, ठीक है ना, और इसमें आता है साइटोसिन, एडेनिन, हाँ थायमीन और साइटोसिन, ठीक है ना। कौन कौन नाम बोल रहे हैं, एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थायमीन, ठीक है ना। जिसमें क्या है, प्यूरीन में एडेनिन और ग्वानिन पाया जाता है और यहाँ से थायमीन और साइटोसिन। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए में नाइट्रोजन क्षार किस बंध द्वारा जुड़े होते हैं। ये जो डीएनए की दोस्तों इस प्रकार से जो द्विकुंडलित संरचना होती है, इसके बीच में जो नाइट्रोजन क्षार होते हैं ये, ठीक है ना, यही जो नाइट्रोजन क्षार होते हैं किस बंध द्वारा जुड़े होते हैं। तो हम बात करें दोस्तों ये हाइड्रोजन बंध द्वारा, ठीक है ना, किसके, हाइड्रोजन बंध द्वारा जुड़े होते हैं। जिसमें अगर हम बात करें एडेनिन थाइमीन के साथ के साथ डबल बंध, और जो ग्वानिन होता है दोस्तों वो साइटोसिन के साथ ट्रिपल बंध में जुड़ा होता है। ठीक, एडेनिन ग्वानिन के साथ डबल बंध और उसके बाद ग्वानिन साइटोसिन के साथ ट्रिपल बंध में जुड़ा होता है। ठीक, बात इतनी चीज क्लियर हो गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए के प्रत्येक कुंडल की या कुंडली की लंबाई व श्रृंखलाओं के बीच की दूरी कितनी होती है। ये जो दस नाइट्रोजन क्षार होते हैं दोस्तों, अगर इसमें का दूरी पूछ रहा है और इसके बीच की दूरी पूछ रहा है, तो बात करें जो कुंडल की लंबाई होती है यानी दस नाइट्रोजन के क्षारों के बीच की यहाँ की जो लंबाई होती है दोस्तों, जो जो लंबाई है कुंडल की लंबाई तो वो होती है चौंतीस एंगस्ट्राम। अगर बात करें हम दूरी पूछ लें तो दोनों श्रृंखलाओं के जो बीच की दूरी होती है उसका जो होता है दूरी व्यास कितना, बीस एंगस्ट्राम। तो इस बात को अच्छे से ध्यान में रखना, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए को एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी से किसने समझाया था? यानी डीएनए को एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी से किस वैज्ञानिक ने इसे समझाया था? तो इसमें दो वैज्ञानिक हैं दोस्तों, एक हैं विलिकन्स विलिकन्स और दूसरे हैं फ्रेडरिक फ्रेडरिक, ठीक है ना। विलिकन्स और फ्रेडरिक नामक वैज्ञानिक ने इसे एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी द्वारा समझाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कि डीएनए का कार्य क्या है? भाई साहब आपने पूरा देख लिया पिक्चर, अब बात आती है कि डीएनए तो आपने बता दिया सब कुछ, अब डीएनए के कार्य आप बताइए। तो ये प्रोटीन के संश्लेषण में सहायक होता है, प्रोटीन का संश्लेषण, प्रोटीन का संश्लेषण, और उसके बाद अनुवांशिक क्या होता है, लक्षणों का स्थानांतरण, ठीक, आनुवांशिक का स्थानांतरण, ये इसके कार्य हो जाते हैं, ठीक। और बात सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन होता है दोस्तों कि आपको जो प्रैक्टिकल में बैठना है तो एकदम से एग्जामिनर के आंखों में आंखें डाल करके ना फॉल इन लव नहीं करना, आंखें चार नहीं करना है आपको, ठीक। क्योंकि भाई अगर लेडीज होंगे एग्जामिनर, अगर जो भी आपसे पूछेंगे तो बॉयज़ के लिए थोड़ा दिक्कत होगा, अगर क्या है जेंट्स होंगे जेंट्स होंगे तब तो क्या है बॉयज़ के लिए ठीक रहेगा, परफेक्ट रहेगा। अगर समझ में आई, क्योंकि उसमें क्या है अगर सामने लेडीज़ होंगी तो आपको थोड़ा आप नर्वस होंगे, थोड़ा आपको समस्या होगी। लेकिन कुछ बच्चे तो बड़े ही मज़ेदार किस्म के होते हैं, वो तो मनाते हैं कि हे भगवान जो एग्ज़ामिनर हों वो हमारी क्या हो, लेडीज़ टीचर ही हों, ठीक है ना। दोस्तों आपको उस दिन तो एकदम से बढ़िया बाल वगैरह अच्छे से कटा करके, ठीक, और साथ ही साथ थोड़ा कपड़े ढंग के पहन करके आप जाइए, इससे इम्प्रेशन पड़ता है, ठीक है ना, इससे इम्प्रेशन पड़ता है। और एग्जामिनर के सामने थोड़ा प्यार से मुस्कुरा करके पेश आइए, देखिए पूरा का पूरा भाई साहब आपको एकदम क्या है मज़ा आ जाएगा। चलिए तो दोस्तों इतना समझ में आ गया। और हम शाम को शुक्राणु की संरचना को डिटेल्स में समझाएंगे। I hope कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हुई होगी। सो वीडियो अगर पसंद आई है तो प्यार से एक लाइक कर देना, और चैनल पर पहली बार बन रहे हैं then हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे मज़ेदार स्टडी मटेरियल आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you, bye bye, take care.